हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे डेड बॉडी से जुड़ी कुछ रोचक बातें। जब भी व्यक्ति मरता है तो मरने के तुरंत बाद उसके शरीर से 21 ग्राम वजन की कमी देखी जाती है। ये 21 ग्राम वजन अगर धार्मिक मान्यताओं के हिसाब से देखा जाए तो ये शरीर से आत्माओं के निकलने का कारण होता है। और यदि इसके पीछे का साइंस देखा जाए तो ये हमारी सांसों का वजन है, क्योंकि व्यक्ति जब भी मरता है तो सबसे पहले सांसें लेना बंद करता है। ऐसा देखा गया है कि सांस लेना बंद करना ही 21 ग्राम वजन कम होने के पीछे का कारण है। इस प्रक्रिया को हम पैलर मोर्टिस कहते हैं। सेकंड प्रक्रिया होती है एल्गर मोर्टिस। एल्गर मोर्टिस के दौरान व्यक्ति के तापमान में, उसके शरीर के तापमान में लगातार गिरावट देखी जाती है। शरीर ठंडा पड़ने लगता है। यही कारण है कि जब भी कोई व्यक्ति मर जाता है तो उसका शरीर ठंडा पड़ने लगता है। इस प्रक्रिया को हम एल्गर मोर्टिस कहते हैं। शरीर का तापमान लगातार हर घंटे एक डिग्री सेंटीग्रेड तक कम होता जाता है। इसे डेड चिल भी कहा जाता है। रिगर मॉर्टिस। रिगर मॉर्टिस वह प्रक्रिया है जो मृत व्यक्ति के साथ एक से लेकर आठ घंटे के बीच घटती है। इस प्रक्रिया में ये माना जाता है कि मृत व्यक्ति के बाल और नाखून बढ़ते जा रहे हैं। इसके पीछे का साइंस क्या है? इसके पीछे का साइंस है कि जब भी रिगर मॉर्टिस की प्रक्रिया होती है तो उसके शरीर के अंदर सिकुड़न पैदा होती है, मांसपेशियां सिकुड़ने लगती हैं और मांसपेशियां सिकुड़ने के कारण हमें नाखून और बाल बढ़ते नजर आते हैं। लीवर मॉर्टिस, यह 8 से 12 घंटे की प्रक्रिया होती है। जब भी किसी व्यक्ति को मरे 8 से 12 घंटे हो जाते हैं तो उसके शरीर के अंदर लीवर मॉर्टिस की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। इस प्रक्रिया के दौरान उसका शरीर बैंगनी कलर का पड़ने लगता है और इसी प्रक्रिया में हम किसी व्यक्ति के मरने का टाइम और वो किस पोजीशन में मरा था ये हम याद कर सकते हैं, क्योंकि लीवर मॉर्टिस के दौरान उसका शरीर बैंगनी पड़ने लगता है और इसके पीछे का साइंस ये है कि व्यक्ति के अंदर ब्लड सर्कुलेशन खत्म हो जाता है, जिसके कारण उसके शरीर पर नीले धब्बे दिखाई देते हैं। प्यूट्रिफिकेशन, यह 12 से 24 घंटे की प्रक्रिया होती है जिसके अंदर टिश्यू टूटने लगते हैं, प्रोटीन टूटने लगता है और शरीर के अंगों में पानी भर जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान शरीर मुलायम पड़ने लगता है और दो दिनों बाद लाश का सड़ना शुरू हो जाता है। मरने के 8 से 10 दिन के बाद बैक्टीरिया हमारी बॉडी को खाने लगते हैं, जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर गैसेस बनने लगती हैं और पेट फूल जाता है। व्यक्ति के मरने के बाद 8 से 10वें दिन उसका शरीर हरा पड़ने लगता है। मरने के 2 हफ्ते बाद लाश को पहचानना तक मुश्किल हो जाता है, परंतु हम उस लाश के ऊपर पाए जाने वाले मक्खी या कीड़ों के अध्ययन के साथ उस लाश के टाइम ऑफ death को निकाल सकते हैं। एक महीने की प्रक्रिया के बाद लाश कंकाल के रूप में परिवर्तित होना शुरू हो जाती है।